हेलो गाइज, आप लोगों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो छात्रवृत्ति को लेकर के एक बड़ी अपडेट जो है आज के न्यूज़पेपर में आई है, दैनिक जागरण में आई, आई है एक न्यूज। क्या है न्यूज हम देखते हैं। इसमें लिखा है कि छात्रवृत्ति का फर्जीवाड़ा रोकेगा डिजी लॉकर। सबसे पहले तो जो भी छात्र अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, प्लीज आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आप सभी लोगों को सारी अपडेट, जो भी बदलाव होते हैं UP स्कॉलर्शिप को लेकर के, एजुकेशन संबंधित, तो सारी अपडेट आप सभी लोगों को मिल सके। तो चलिए हम इस न्यूज को पढ़ते हैं कि आखिर ये न्यूज है क्या और खास क्या है। इसमें लिखा है कि सरकार अब छात्रवृत्ति का फर्जीवाड़ा रोकने के लिए डिजी लॉकर का सहारा लेने जा रहा है। छात्रवृत्ति का आवेदन करने वाले सभी छात्र छात्राओं की मार्कशीट अब डिजी लॉकर से जांची जाएगी। सबसे पहले हम आपको बता दें डिजी लॉकर क्या होता है। जो भी छात्र सीटेट की तैयारी करते हैं या सीटेट की परीक्षा देते हैं तो आप सभी लोगों को हम बता दें कि सीटेट का जो रिजल्ट है वो डिजी लॉकर पर आता है, या और भी जो सीबीएसई के रिजल्ट होते हैं या और जो बड़ी परीक्षाओं के रिजल्ट होते हैं वो डिजी लॉकर के माध्यम से जो है मंगाए जाते हैं। तो ये कहा गया कि अब जो भी छात्र छात्रवृत्ति का फॉर्म भरेंगे उनका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा वो डिजी लॉकर के माध्यम से किया जाएगा। डिजी लॉकर में असली मार्कशीट सीधे बोर्ड की वेबसाइट से अपलोड होती है, इसलिए इसमें कोई फर्जीवाड़ा संभव नहीं है। इसके लिए समाज कल्याण विभाग श्रीट्रान इंडिया लिमिटेड को तकनीकी पार्टनर बनाने जा रहा है। कई जिलों में फर्जी मार्कशीट के आधार पर छात्रवृत्ति स्वीकृत होने की शिकायतें मिलती रहती हैं। इसी समस्या को देखते हुए समाज कल्याण विभाग डिजी लॉकर का प्रयोग करने जा रहा है। डिजी लॉकर एक वर्चुअल लॉकर है, इसमें सभी जरूरी दस्तावेज सुरक्षित रख सकते हैं। इसमें अकाउंट बनाने के लिए आधार नंबर जरूरी होता है। तो ये देखो बिल्कुल नॉर्मल है, डिजी लॉकर पर कैसे अकाउंट बनाए ये सब तो जब भी मैं चाहूंगा आपको बना के वीडियो दे दूंगा, अगर आपको इच्छा होगी कि डिजी लॉकर पर आप अपने डॉक्यूमेंट्स को कैसे रखें। तो ये तो जैसे ही आगे कोई प्रोसेस होगा मैं आपको बता दूंगा। लेकिन एक बड़ा बदलाव जो है अब की बार UP स्कॉलर्शिप करने जा रहा है, और UP स्कॉलर्शिप अब की बार दो बड़े बदलाव जो है करने जा रहा है। नंबर एक जो है बड़ा बदलाव, तो सबसे पहले तो हर एक कॉलेज में बायोमेट्रिक लग जाएगी। अगर आपका पचहत्तर परसेंट आपका अटेंडेंस नहीं है तो आपकी स्कॉलर्शिप नहीं आएगी। और दूसरा जो सबसे बड़ा बदलाव है वो बदलाव है यहां पर आप देख सकते हैं डिजी लॉकर से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। डिजी लॉकर कोई बड़ी चीज नहीं है, बहुत नॉर्मल चीज है। जैसे आप अपने मोबाइल में कोई भी ऐप आप यूज करते हो बिल्कुल वैसे ही आपको डिजी लॉकर ऐप यूज होता है। वहां पर आधार कार्ड नंबर डालकर, मोबाइल नंबर डालकर आप अपना डिजी लॉकर बना सकते हैं। वहां पर अगर आप चाहें तो आप जो डॉक्यूमेंट होता है आप उस डॉक्यूमेंट को अपलोड कर सकते हैं, यानी कि अगर वहां पर है जैसे आपका आधार कार्ड हो गया और भी जो डॉक्यूमेंट्स है आप डिजी लॉकर से सीधा आप वहां पर अपलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो यहां पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती है, डिजी लॉकर अच्छी चीज है। ये है कि इसमें फर्जीवाड़ा जो है रुक जाएगा। आप देखते हैं कि हर बार ये आता है कि दो लाख तीन लाख छात्रों की स्कॉलर्शिप हजम हो गई, यहाँ फर्जीवाड़ा हुआ, वहां फर्जीवाड़ा हुआ। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि डिजी लॉकर में जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होते हैं वो खुद ही डिजी लॉकर में वेरीफाई हो जाते हैं, तभी वहां पर वो होते ही हैं। ठीक है, तो ये अपडेट रही, एक बड़ा बदलाव है। बाकी जो भी अपडेट और आएगी वो आपको चैनल के माध्यम से सूचित कर दिया जाएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।